कामठी भारत के Maharashtra राज्य के Nagpur ज़िले में स्थित एक शहर है। यह Nagpur का एक उपनगर है और Nagpur महानगर क्षेत्र विकास प्राधिकरण के अंतर्गत आता है। यह कन्हान नदी के पेंच नदी और कोलार नदी के विलय के समीप बसा हुआ है। कामठी Nagpur से उत्तर पूर्व 16 किलोमीटर की दूरी पर कन्हान नदी के दाहिने किनारे पर दक्षिण पूर्व रेलवे मार्ग पर स्थित है। इस नगर की स्थापना एक सैनिक छावनी के रूप में 1821 ईस्वी में हुई थी। यहाँ पे आर्मी स्कूल भी है। यह काली मिट्टी के उपजाऊ मैदानी क्षेत्र में स्थित है। इस नगर का उच्चतम स्थान समुद्र तल से नौ सौ छियानवे फुट की ऊंचाई पर है। उत्तर के सतपुड़ा प्रदेश से Nagpur को आने वाली व्यापारिक सामग्री के लिए कामठी नगर अपनी अनुकूल स्थिति के कारण वितरक केंद्र रहा है, परंतु रेल मार्गों के विस्तार और सैनिक केंद्र के महत्व में न्यूनता आ जाने के कारण इसका पूर्वकालीन व्यापारिक महत्व बहुत कम रह गया है। नगर में रुई से बिनौला निकालने वाली कई मिलें हैं। कामठी की स्थापना 1821 में जब अंग्रेज़ों ने कन्हान के तट पर एक सैन्य छावनी कामठी को इसके आकार के कारण पहले कैंप टी नाम दिया गया था। शहर तेज़ी से व्यापार का केंद्र बन गया, लेकिन 19वीं शताब्दी के अंत में रेलवे के आगमन के साथ व्यापार घट गया। 19वीं सदी के मध्य में Kamptee के पास पूर्वी गाँव बेरो से रॉयल आर्टिलरी के मेजर जॉर्ज पियर्स द्वारा हथियारों के एक लौह युग के भंडार की खुदाई की गई। सातवीं और पहली शताब्दी ईसा पूर्व के बीच डेटिंग यह भारतीय उपमहाद्वीप में खोजी गई इस अवधि के पहले होर्ड्स में से एक था। अब इसे ब्रिटिश संग्रहालय लंदन में रखा गया है। कामठी रेलवे और सड़क परिवहन के माध्यम से अच्छी तरह से जुड़ा हुआ है और यह मुंबई हावड़ा रेलवे ट्रैक पर स्थित है। कामटी रेलवे स्टेशन से कई ट्रेनें चलती हैं और आसपास के लगभग सभी प्रमुख शहरों के लिए बसें चलती है। इसका रेलवे स्टेशन के बगल में एक बस स्टेशन है और आपली नाम की नियमित बसें Nagpur और Kamptee के बीच प्रतिदिन चलती है। जनसंख्या की बात करें तो 2023 में कामटी नगर परिषद की वर्तमान अनुमानित जनसंख्या लगभग एक लाख अट्ठारह हज़ार है। कामठी शहर के लिए 2021 की निर्धारित जनगणना को कोविड के कारण स्थगित कर दिया गया था। कामठी शहर के लिए नई जनगणना इसी साल 2023 में आयोजित की जाएगी। इसके पूरा होने के बाद ही इसे अपडेट किया जाएगा। कामठी शहर के वर्तमान आंकड़े केवल अनुमानित है, लेकिन सभी आंकड़े सटीक हैं।